कि इस समय हम आनन्द में उस जगह पर मवजूद हैं जहां पर बुलट ट्रेन पर योजना का काम चल रहा है यहां पर गर्डर लांचिंग की तैयारी की जा रही है आए हम बात करते हैं यहां पर जो काम देख रहे हैं प्रदीप जी से उनसे पूछते हैं कि आखिरकार हो क्या प्रदीप जी यह क्या चीज है और कर जैसा कि हमने पीछे देखा जो गडर को हम लोग गडर ट्रांसपोर्टर पर लोड कर किया था वह बेसिकली गडर को यहां लाइख करने के लिए जो मशीन है यह वही मशीन है जिसको की लाउंचिंग एंट्री कहते हैं तो अभी जो इ कि अपना सपोर्ट क्रियेट करते हैं कितनी वजन है यह गेंटरी ए 875 मेट्रिक तन का अपना इनका वजन है क्या इस पर कोई मौसम का भी हफिसर होता है कि रोज आप काम करते रहें से यह यह इसमें पर्रेंट का काफी एक ध्यान रखना होता है और अगर विन्ट स्पीड 20 म पर सेकंड सेगर ज्यादा हो तो हम इसमें वर्क नहीं करते हैं अधर वाइस यह अनसेफ हो जाता है यहां पर मैं देख रहा था खंबे बने हुए यह जिनको आप पियर्स बोलते हैं तो उस पे कुछ नंबर पड़े हुए है तो वह क्या डिपक करते हैं क्या बताते हैं जी इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें लिखा हुआ है 435 435 यह हमारा चैनेज है अगर मुंबई को हम जीरो मानते हैं तो यह मुंबई से 435 किलोमेटर दूर यह चैनेज है पी ट्वेल मतलब उस 435 किलोमेटर का यह बारवा नमर का पीर है और उस पे जो डेट लगा है 25 जनवरी 2022 उस तारीक को हमने यह पीर का कास्टिंग किया था एक दिन में कितने गडर लांच होते हैं या एक गडर को लांच करने हम कितने दिन लग जाते हैं नॉर्मली हम लांच कर सकते हैं आपके पैकेज में या इसकी हम बात करते हैं तो इसमें कहां कहां पर जो है इस तरीकी की लांचिंग गंट्री लगी हुई क्या एक ही जगह है कि अलग-अलग सीरों से आप चल रहे हैं जी नहीं हम लोग बेसिकली हमारे चार कास्टिंग यार्ड जिससे चार जगे से हम लोग लॉंचिंग करेंगे लॉंचिंग गंट्री से प्रदीप जी आपका धेर सारा धन्यवाद निवजी शेसन से बाचिक यहां पर आप समझ सकते हैं यह काम पूरी तरीके से टेकनिकल काम है और यहां पर इंजिनियर्स लगे हुए एक और चीज में चलेगा तो यहां जो खंभे के बारे में थोड़ी देर पहले प्रदीप जी बता रहे थे कि 435 का मतलब है मुंबई से यहां तक 435 किलोमीटर साथी साथ यहां पर जो खंभा है अगर पीर की बात करते हैं तो इस तरीके की तमाम चीज़ें हैं जिनके बारे में हम आपको ब दिखाएंगे कि बुलट ट्रेन जब इस पर चलेगी तो वह पहला विजुवल भी हम आपको निशित तौर पर दिखाएंगे के कैमरा मेन हीरा मंडल के साथ सिध्ध हार्थ निउज इस्टेशन आनंद गुजरात में बुलट ट्रेन का काम जबर्दस तरीके से चल रहा है इस समय हम यहां पर आनंद के काश्टिंग यार्ड के अंदर हैं और यहां पर हम कह सकते हैं एक गर्डर को यहां पर एक जगे से दूसरी जगे उठाया जा रहा है इसकी काश्टिंग हो चुकी है गर्डर यहां पर धी दीरे करके इसको उपर उठाया जा रहा है। और यहां अगर हम देखें, तो अलग-अलग मोल्ड हैं, जिनके अंदर लगातार गर्डर्स बनते रहते हैं। और इन गर्डर्स को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का काम ये इस्ट्रेडल करता है और देखिए कितने बड़े बड़े टायर हैं देखिए यहाँ पर और ये जो मसीने हैं यहीं हिंदुस्तान में ही बनी हैं ये कहा जा रहा है और ये खास तरीके की मसीने हैं जिनके ज जगातार इस्टील यह हम कह सकते हैं सरीया डाला जा रहा है और सरीया डाल कर उनको कहीं न कहीं तयार किया जा रहा है यहां पर आप मोल्ड देख सकते हैं कि किस तरीके से मोल्ड तयार किये जा रहे हैं जड़ा दिखाईए उदर धेर सारे मोल्ड बन रहे हैं और यह मोल्ड करने का काम चल रहा है तो यहां KASHTING YARD के अंदर हम कह सकते हैं कि कि अलग अलग मोड्स भी आप देख सकते हैं कि किस त्रीके से यहां पर Meng । तैयार कि यहाते हैं जब te तयार हो जाते हैं तो हम कह सकते हैं कि 50-50 टन के ये मोल्ड होते हैं और इनको एक तरीके से हम कह सकते हैं गर्डर के लिए जो बनाये जाता है इसको जो मोल्ड बने हुए उनके अंदर ले जाये जाता है फिर इनर एक तरीके से इनर गेंट्री अंदर डाली जाती है जिसके जर और गर्डर को तयार होने में जो वक्त लगता है अगर हम उसकी बात करें तो 6-7 दिन लग जाते हैं गर्डर को तयार होने में और उसके बाद फिर उसकी लांचिंग की जाती है तो यहां पर मैं एक बार फिर से आपको दिखाना चाह रहा हूं कि किस तरीके से लांचिंग का क वीर किया जा रहा है और जब ये उपर उठा लिया जाएगा इसके बाद हम कहे सकते हैं इसका मुव्मेंट कराई जाएगा यानि इसको आगे ले ज़ाएगा तो यहां पर यह जबर्दस्त काम दिखाने के लिए हम आपको यहां पर लाएं है आनंद के अंदर और आनंद में यह जो काम चल रहा है यह हम इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि बुलट ट्रेन का काम जोर पकड़ चुका है जबर्दस तरीके से जोर पकड़ चुका है तो यहां आप इस पूरे के पूरे इस्ट्रेडल करियर को मुद्ध करें तो जगह-जगह जिधर आप नज़र डालेंगे उधर गडरबंद हैं और किस तरीके से उनको बनाये जाता है वह भी हम लापको दिखाएंगे और कैसे उनको ऊपर रखा जाता है वह भी आपको दिखाएंगे यहां पर ट्रैक आप देख सकते हैं कि इसी तरीके से यहां पर ट्रैक बनाय जा रहा है जिसमें पिएर्स बन चुके हैं और उसके ऊपर हम कह सकते हैं वाइडक्ट लॉंचिंग का काम चल रहा है। और पूरा दबाव है इस समय सरकार का कि जो भी जिन कमपनियों को ये काम दिया गया है वो समय पर पूरा करें क्योंकि 2026 में ट्रायल होने हैं उसकी पूरी तैयारी चल रही है अब यहां निश्चित तोर पर कहा जा सकता है गुजरात और महराष्ट जल्दी महराष्ट के तम काश्टिंग यार्ड आनंद इस समय हम आनंद में हम आपको क्या दिखा रहे हैं आनंद में बुलट ट्रेन का काम दिखा रहे हैं बुलट ट्रेन प्रोजेक्ट का जो काम चल रहा है जबर्दस तरीके से चल रहा है यहां पर गर्डर लांचिंग का काम चल रहा है और पहिए ही पहिए आखिरकार ये गाड़ी या ये वहकल क्या काम करता है किस तरीके से इसका यूज होता है इन सब पर बात्चीत करने के लिए हमारे साथ इसके आपरेटर हैं आए उन्हीं से हम बात करेंगे उनसे जानने की कोशिस करेंगे कि आखिरकार होता क्या है क्या नहीं यहां पर यह रहा है इसके बारे जा रहे हैं हमारे दसकों को बताईए है कि आखिरकार किया है इतना बारी भरकम गर्डर पर लेके घूम रहे हैं घूमने हैं इसको लोड करके और इसको यहाँ पर लोड करेंगे इसको लोड करेंगे उसके बाद में लोग लोग के पास ले जाएंगे वहां पी अनलोड होता है यह जो आपका वहकल है जिसको आप जीटी बोलते हैं गरडर ट्रांसपोर्टर तो यह कितना वजन गरडर उठा लेता है अभी सर्फ यह जो लोड आ है इसका एक हजार टन है अच्छा यह जो हमारी बीग एंट्री है इसका 1100 टन का कि पीशी टी उठाने गाए तो इतना भारी भरकम जब गरडर रखा जाता है और उसके बाद आप आगे लेके चलते हो तो आपको कहीं अंदर से डर तो नहीं लगता है कोई सार को डर नहीं ह कि यहां मैं पर आप रहे हैं अपने लाके के लोगों को क्या बताना चाहेंगे यहां के बारे में बताइए उनको संदेज दिजे बताना यह चाहेंगे कि हमारी लंटी कमपनी है के इतना बारीि वारी बढ़ा बना कर सब्सक्राइब करके मार्च करखे ले ज्यक्राते हैं रही बताना चाहे ने लोकेशन की अगर हम बात करें तो यहां पर कहीं न कहीं गरडर आगे अब रखा जा रहा है और यहां से ठोड़ा आगे हमें आना पड़ रहा है क्योंकि यह डर रहता है कहीं अगर मोमेंट हुआ उसका तो दिक्कत ना हो जाए तो इसलिए कहा जा रहा है थोड़ा आप लोग आगे आ जाईए इसलिए मैं आगे आ गया हूं मुन्ना जी एक और चीज बताइए जब यह रख दिया जाएगा उसके बाद आप किस स्पीड से चलते हैं इसको फाइब किलो मेटर पर गंटा पांच किलो म में तो यहां पर यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से लांचिंग चल रही है और सामने अगर आप देखेंगे सामने एक ट्रेन भी जा रही है देखिए किस तरीके से ट्रेन जा रही है नीचे ट्रेन भी जा रही है सामने जो है लांचिंग का काम होना है यहां पर जब रखा जाएगा उसके बाद आगे धीरे-धीरे बढ़कर इसको वहाँ पर पहुंचाए जाएगा तो यह काम बड़ी धीरे-धीरे किया जाता है ऐसा नहीं को जल्दबाजी में काम किया जाएगा धीरे-धीरे यह काम होगा और यह काम अपने आप में काफी महत्पूर है क्योंकि वायाडक्ट है यह और यह वायाडक्ट आप देख सकते हैं जिस पर हम खड़े हैं आने वाले दिनों में इस पर बुलट ट्रेन चलेगी तेज रफतार ट्रेने चलेंगी आप समझे एहमदाबाद से मुंबई के बीच में तेज रफतार सब्सक्राइब का ट्रैक तयार हो रहा है तरगेड दे दिए गये हैं बता दिया गया है कब तक पूरा करना है और बड़ी तेजी से काम चल रहा है यहां आप देखहें किस तरीके से अ धीरे-धीरे करके इसको आगे आए हैं और बड़ी तेजी से काम चल रहा है आने वाले दिनों की अगर हम बात करें तो यह वायर्डक्ट का काम पूरा होगा उसके बाद इसके ट्रैक का काम पूरा होगा जगह जगह स्टेशन का काम चल रहा है और इस काम को पूरा करने के लिए एक टाइम लाइन देती गई है कैमरामेन हीरामंडल के साथ सिध्धार्थ न्यूज इस्टेशन आनन है हमारे साथ प्रदीप अहिरकर जी है यह उने से बात करते हैं प्रदीप यहां चल रहा है यार्ड के अंदर क्या-kैय शीजें होती है सामने क्या हो रहा हैनि यह असाम लोग कास्टिंग में खड़े हो हैं यह एक इंणर मोल्ड हैakah इंदर इंसर्ट हो रहा है और यह एक हम लोग एक मोल्ड तयार कर रहे हैं जिसमें कि हम लोग अपना फुलव स्पान ल सबसे पहले तो यह मैथर्ड जो है 40 मीटर 40 मीटर का फुल स्पान लॉंचिंग गडर आज तक इंडिया में कहीं यूज नहीं हुआ यह पहली बार हम लोग इसको इसका कंस्रक्शन करके लॉंचिंग कर रहे हैं तो यह काफी हेवी होता इसका पायदा यह है कि यह मैथर्ड काफी स्पीड़ी यह करने से हमारा काफी तेजी से हम लोग सूपर स्रक्शर बना सकते हैं तो यह बिसिकली इस मैथर्ड से व लोग विदिन से 14 डेस हम लोग एक गर्डर तयार करके और लांचिंग लिए तयार कर सकते हैं अब तक अगर से याइड की बात करें तो कितने गडर्ट मैं बनाना है अभी तक टोटल हमने पॉइंट पे हम लोग उसको लिफ्ट करके और एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन ले जाते हैं एक और सवाल उठता है गर्डर के अंदर जो आप लोग सरीया इस्तेमाल करते हो तो किस तरीकी का सरीया होता है मैंने सुना है कि बहुत से लोग जहें बड़ा घटिया सरीया इस एक और चीज़ हम जाना चाहरे थे जब यह बन गया गर्डर और साथी साथ इसमें बीच वाला एक्ट थे ऑने देख रहा झाया ओसकी डिजाइन इससी करते हैं कि ऊसको बीच में और देते हैं तो इसकी डिजाइन इस तरह से है और यह चुछुत प्रकाइब मतलब सकता बढ़ता है इसलिए ज़्िदम से लेना देना नहीं यह दो यह मोस्ट इकॉनोमिकल डिजाइन है जो इस पर्टिकुलर वेट के लिए इस शेप बैस शेप है यह बॉक्स कड़र जो बोलते हैं वह बैस शेप होता है इतने लोड को लेने के लिए एक आखरी सवाल कितना मजबूत होता है यारे अगर हम देखें तो यह इलाका भूकम के लिहास से भी है सारी चीजें हैं और आप बना रहे हैं ऊपर चलेगी ट्रेन तेज रफ्तार चलेगी कितना मजबूत हैं यह इसमें जो हाइस्ट ग्रेड रखा हुआ हैं 50 का ग्रेड रखा हुआ है इसमें और इसके क्वालिटी चेक्स के साब से हम लोग पूरा इसका इसक कोई सेजमिक जोन है नहीं यहां पर फिर भी हमने इसमें सेजमिक स्टॉपर अगरा रखे हुए हैं जो की इन जीजों को प्रिवेंट करेंगे अपका धेर सब्सक्राइब यहां पर आप समझें यह मेठर हम आपको दिखाने के लिए यहां पर लाएं इस यार्ड के अंदर बड़े बड़े गर्डर बनाए जाते हैं और इनके वजन की अगर आप बात करेंगे 975 टन के यह गर्डर होते हैं और खास तरीके की मसीने इनको इधर से उधर ले जाती हैं जब यह गर्डर यहां बन जाता है उसके बाद इसको आगे इस्थापित किया जाता है वायडक् आगे बढ़ता चला जा रहा है गुजरात की बात करें तो गुजरात में जगे जगे पियर्स बनाने का काम चल रहा है वाइडक्ट बनाने का काम चल रहा है और जो टार्गेट हैं वो सेट कर दिये गए हैं दे दिया गया है कि इस टाइम तक काम पूरा हो जाना चाहिए अब आप एरो देखिए यह तीर देखिए किस तरीके से किस किस डायरेक्शन की तरफ दिखा रहे हैं एक डायरेक्शन सीधी है साबर मती रेलवे स्टेशन प्लेट फार्म नंबर वन दूसरी डायरेक्शन आप देखिए साबर मती हाई स्पीड रेलवे तो हाई स्पीड रेलवे क का जो station होगा वो कहां पर होगा आईए हम आपको दिखाते हैं और यह जो station है वो कहीं न कहीं साबर्मती multimodal hub से connected रहेगा और इस समय अगर हम बात करें तो साबर्मती multimodal hub कहीं न कहीं सेप लेने लगा है एक आकार ले रहा है और यहां पर जो पास की जगए है अगर हम उसकी बात करें तो यहां आप देख सकते हैं कि किस तरीके से railway station है और उसी के पास में एक जगए है जहां पर high speed railway का station बनेगा high speed railway का station बनेगा और जो boundary आप yellow color में देख रहे हैं वो जगए high speed railway की है यानि bullet train का station बनने जा रहा है और यहां पर उसकी तयारी हो चुकी है यह हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके का station होगा तो देखिए ऐसा station होगा जो एक photo दी हुई है इस तरीके का station होगा different होगा बिलकुल different होगा इसमें कोई दो राय नहीं है चलिए आपको हम planning बताते हैं आखिरकार planning क्या है तो यह planning देखिए उसके बारे में यहां पर जानकारी है किस तरीके का station होगा क्या-क्या elevation होगा अगर हम उसकी बात करें तो यहां सारी जानकारी दी हुई है इसके बारे में दिया हुआ है कि किस तरीके से समय हम concourse area में है और यहां पर उसका design दिया हुआ है कहां कहां क्या-क्या रहेगा और रूफटाफ की अगर हम बात करें तो उपर solar panel लगेंगे बड़े-बड़े solar panel लगेंगे और connectivity की अगर हम बात करें तो यहां connectivity देखिए एक तरफ साबर-मती station है जो की राज-कोट लाइन है और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो high-speed railway station होगा और यह कहीं ने कहीं high-speed railway का जो station होगा उसका भी काम जल्दी शुरू होगा दूसरी एक और station है साबर-मती station दिल्ली लाइन जो की पास में ही है और यह सब आपस में जुड़े रहेंगे निस्चित तौर पर जुड़े रहेंगे जो यहां पर हम कह सकते हैं एक तरफ मेट्रो स्टेशन दूसरी तरफ एफोबी के जरिये हम बस स्टेशन है तीसरी तरफ रेलवे स्टेशन और high-speed station यह सारे आपस में connected रहेंगे चलिए हम आपको दिखाते हैं कि आखिरकार जगह कैसी दिखेगी जिस जगह पर हम खड़े हैं यहां से जब यात्री आगे बढ़ेगा तो यहां तरह तरह की दुकाने होंगी आप समझिए मॉल जैसी इस्तती होगी जिस तरीके से एरपोर्ट में धेर सारी आपको दुकाने दिखती हैं वैसी दुकाने यहां पर नजर आएंगी क्योंकि यह इलाका भी हम कह सकते हैं कि जो दुकानों के लिए बेश दिया जाएगा यहां पर तरह तरह की चीजें आपको नजर आएंगी कोई कुछ बेच रहा होगा कोई कुछ बेच रहा होगा आप आराम से निकल लिए अपनी जरूरत के मुताबिक आगे बढ़ते चले जाएए और यहां पर एक बार फिर से म पर कहा जा सकता है कि हाई स्पीड रेलेवे के हैं और यहां पर भी काम सुरू होना है और यह काम आसान नहीं है क्योंकि साबर मती वह जगह है जहां पर खुद प्रधानमंत्री नर्यमोदी और साथी साथ जापान के जो पूर प्रधानमंत्री सिंजो आबे जो आप नहीं अगर हम उनकी बात करें तो दोनों ने मिलकर बुलट ट्रेन परियोजना को एक तरीके से भूमि पूजन किया था उसकी सुरुवात की थी आज उसी जगहे पर हम कह सकते हैं कि पूरी तरीके से बिल्डिंग बनकर तैयार हो गई है आने वाले दिनों की बात करें तो देजी से हम कह सकते हैं बुलट ट्रेन परियोजना कि अगर हम बात करें तो बुलट ट्रेन परियोजना आकार लेने लगी है जहें वो बडुद्रा का इलाका हो सूरत का इलाका हो बलसाड का इलाका हो या अहमदाबाद का इलाका हो या साबर मती हो हर जगह पर काम नजर आने लगा ह केमरामेन हीरा मंडल के साथ सिध्धार्ट न्यूजिस्टेशन साबर मती मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट हब बनकर तैयार है अब यहां अंतिम चरण में है आईए जानते हैं यह क्यों है खास बुलट ट्रेन परियोजना की चीफ आर्किटेक्ट कामनी सर्मा जी है हमारे साथ आयोने से बात करते हैं कामनी जी अगर हम बुलट ट्रेन परियोजना की बात करें यह वहीं जगह है जहां पर प्रधान मंतरी मोदी और सिंजो आबे ने इसकी निव रखी थी भूमि पूजन उनको कनेक्टिवीटी देते हुए पैसेंजर की कंफट के लिए यह हब क्रियेट किया गया है तो चाहे आप मेट्रो से आ रहे हैं चाहे आप बी आटी से आ रहे हैं और अगर आप हैसे सार स्टेशन से जाना चाहते हैं आउट अट अफ सिटी या आप इंडियर नेलवेस स जाना चाते हैं, तो एक आपको common concourse है, जिसमें हर तरह का passenger facility प्रवाइड किया जा रहा है, और इसके तुरू, FOB के तुरू, various levels पे connectivity दी जा रही है, in addition, इस building में हर तरह के दूसरे transport mode के लिए भी different drop-offs, different parking base प्रवाइड की गई है, तो चाहे इंटर सिटी बस है, कुछ है, उसके लिए ground flow पे प्रोविजन है, त्री वीलर के लिए अलग लेवल पे राम्स है, फोर वीलर और टाक्सी के लिए अलग अलग राम्स है, सो जितना भी तरह से आप passenger यहां आ रहा है, उसको बिलकुल सुविधा से वो, this becomes a transition hub for him, from here he can choose which facility he wants to take. इस ट्रांसपोर्ट हब की जब हम बात करते हैं, इस में खास तरीकी के रंग इस्तेमाल के हैं हैं, आप लोगोंने, क्या मेंसेज है हुनका? जी, तो, बिकॉस यह वाइबरेंट गुजरात है, यह बिल्डिंग हमारे लिए बहुत इंपोर्टेंट थी, तो, यहलो इस अ कलर ऑफ होप और बाइबरेंसी, तो, वी रेली वाइबरेंसी यहलो कलर, वाइबरेंसी जो गांधी जी का बहुत मेसेज कनवे करता है, तो, यह कलर्स लेते हुए, हमने फसाड में डाइनमिजम डिपिट करने की कोशिश की है, बिकॉस हमारा एचेसा स्टेशन शोज मूवमेंट अने शोज दाइनमिक प्रोग्रेस इतल ब्रिंग तो इसलिए हमने बट वाइबरेंट गुजरात के लिए, अचा एक आखरी सवाल, अगर साबरमती बुलट ट्रेन इस्टिसन की बात करें, तो उसमें हमें क्या देखने को मिलेगा, क्या उसमें आपने नया डिजाइन किया है? उसमें भी हमने गांधी जी का एक चर्खा हमने ऐलिवेशन में लिया है, और जिस तरह से साबरमती रिवर का जो शेप है, आप देखेंगे, वो हल्का सा कर्व में आता है, उसको हमने एलिवेशन के प्रोफाइल में लिया है, जैसे जैसे हम उसकी डीटेलिंग करेंगे, आपको वो भी दिख जाएगा, आपका डेरी सार धनेवाद, तो यहां पर आप समझेए, कि जो इसका डिजाइन है, उसमें कहीं न कहीं संदेश देने की कोशिस की जारी, क्योंकि गुजरात की जब हम बात करते हैं, तो गांधी का गुजरात, और गांधी पूरी दुनिया के हैं, और गांधी की जब हम बात करते हैं, तो निशित तोर पर सांती अहिंसा की बात होती है, तो कहीं न कहीं जो रंग इस्तेमाल किये गए हैं, वो सांती अहिंसा, और हम कहते हैं प्रोग्रेस के हैं तेजी के हैं खास तरीके का अर्गिटेक्ट है जिसका इस्तिमाल किया गया है कैमरामेन हीरा मंदल के साथ सिधार्थ निवजी स्टेशन साबर मती ट्रांसपोर्ट हब